जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं लेकर आई हूँ Winter Special क्रिस्पी और यमी पराठे की एक मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि आप इसको आसानी से ही घर पर कैसे बना सकते हैं और इसके लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए आप सबसे पहले एक कढ़ाई ले लीजिए। अब इसको मीडियम फ्लेम पर आप गरम कर लीजिए। फिर इसमें दो चम्मच तेल डाल दीजिए और इसको गरम कीजिए। अब जब ये गर्म हो जाए तब आप उसमें आधी छोटी चम्मच हींग और एक चम्मच जीरा डाल दीजिए। फिर इसको चटका लीजिए। अब इसमें आप एक हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट कर इसमें डाल दीजिए और इसको भून लीजिए। अब आप इसमें एक कप उबला हुआ बारीक कटा हुआ bathua इसमें मिला दीजिए। ये bathua मैंने पहले ही उबाल लिया था। फिर इसको पानी को इसमें छान लिया था। बाकी बचे हुए पानी के लिए मैंने इसको हथेली से दबाकर निकाल दिया था। फिर इसको मैंने चाकू की मदद से बारीक काट लिया था। अब इसको हल्का सा भून लिया है ताकि ये चिपचिपा ना रहे। अब इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को फोड़ कर इसमें मिला दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको मैश करते हुए इतना ही मिक्स करना है ताकि इसमें आलू के बड़े पीस ना रहें। आप चाहें तो आलू को घिस भी सकते हैं और इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। अब इसमें आप दो चम्मच कसूरी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच नींबू का रस इसमें मिला दीजिए और इसको मिक्स कर लीजिए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और इसको ठंडा होने दीजिए। अब गेहूं का आप सॉफ्ट सा आटा मल लीजिए। आटा जितना सॉफ्ट रहेगा paratha उतना ही अच्छा बनेगा और ज़्यादा सा मसाला इसमें भर भी जाएगा। अब आटे को आप एक लोई ले लीजिए, उसमें इस मसाले को अच्छे से भर दीजिए। फिर पराठे को शेप देकर उसको बेल लीजिए। अब आप एक तवा लीजिए, उसे गरम कर लीजिए और उस पर हल्का सा घी लगाकर इस पराठे को उस पर डाल दीजिए। अब मीडियम टू स्लो फ्लेम पर घी या तेल लगाकर इसको क्रिस्पी होने तक सेक लीजिए। अब जब ये सिक कर तैयार हो गया है तब आप इसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। आप इसको अचार, चटनी, दही, बटर या सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ऐसे ही आसान और मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TIPS WORLD channel से जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये paratha आपको कैसा लगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री कृष्णा।